हेलो जी, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है hello upchar यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ना तो कोई आपको फार्मूला बनाकर दिखा रहे हैं और ना ही कोई औषधि के बारे में बता रहे हैं। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे एक प्रोडक्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अभी जैसे मौसम चला हुआ है, गर्मी से सर्दी आई है और हल्की हल्की ठंड गिरनी भी शुरू हो गई है। जब भी मौसम परिवर्तन होता है, मौसम बदलता है, तो कुछ बीमारियां आ जाती है। अभी जैसे ठंड का मौसम है तो हमारे घर में जैसे छोटे बच्चे होते हैं या बड़े होते हैं, उनको होता क्या है, गले में खराश हो गई, गले में दर्द हो गया, ठंड लग गई, खांसी हो गया, जुकाम हो गया, ये नॉर्मल बीमारियां देखने को मिलती है और ये बीमारी स्वाभाविक है, बदलते मौसम में आ ही जाती है। तो हमें क्या करते हैं, डॉक्टर के पास भागते हैं, तरह तरह के घरेलू नुस्खे अपनाते हैं। लेकिन आज मैं इन सभी का सॉल्यूशन देने वाला हूं। सिर्फ एक प्रोडक्ट अपने घर में ज़रूर रखिए। ये एक प्रोडक्ट आपके छोटे बच्चों के काम आएगा और बड़ों को भी काम आएगा। हम डॉक्टर के पास से दवाइयाँ लाते हैं, सिरप देते हैं और वो सिरप कई बार कड़वे होते हैं जिसे बच्चे ले नहीं पाते, कई बार बड़े भी नहीं ले पाते। तो आज हम ऐसे प्रोडक्ट के बारे में आपको बताएंगे जिनको बच्चे भी आराम से लेंगे और बड़े भी आराम से लेंगे। तो प्रोडक्ट कौन सा है, देखिए मेरे पास एक ये प्रोडक्ट आप नज़दीक से देख लीजिए, आपको नज़र आ रहा होगा, divya swasari pravahi पतंजलि का प्रोडक्ट है। मैं यहाँ पर पतंजलि की ऐड नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ पतंजलि के जो प्रोडक्ट है उसकी ऐड कर रहा हूँ, जो बहुत ज़्यादा कामयाब है सर्दी, खांसी, जुकाम और गले की खराश के लिए, क्योंकि इसको हम काफ़ी सालों से यूज करते आ रहे हैं। हमारे घर में ये प्रोडक्ट रहता ही रहता है। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ सैंपल। ये हमारी एक बोतल खाली हो गई है, दूसरी ले आए हैं, क्योंकि हमारे घर में जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए जो और घरेलू नुस्खे उनको बनाना पड़ता है, काढ़े बनाने पड़ते हैं। ये बना बनाया हुआ काढ़ा है और बहुत ही ज़्यादा कामयाब भी है। तो इसमें देखिए divya swasari pravahi है। पहले मैं इसका रेट आपको बता देता हूँ। पहले बहुत ही ये जब चार पाँच साल पहले आती थी तो इसका रेट चालीस रुपये था। अभी रेट इनको बढ़ा करके अस्सी रुपये कर दिया है, ढाई सौ एम एल का, ठीक है। क्योंकि छोटी सी सब जो आप मेडिकल से लेकर आते हो, डॉक्टर देता वो भी सौ सवा सौ रुपये की नॉर्मली होते हैं, ये अस्सी रुपये की है और इसमें प्योर आयुर्वेदिक है और शहद में दवाई बनाई हुई है, तो बहुत ही बढ़िया है सर्दी, खांसी, जुकाम और गले खराश के लिए। इसमें देखिए काफ़ी चीज़ मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या मिलाया हुआ है। सबसे पहले इसमें देखिए छोटी कटेली मिलाई हुई है, काला बासा मिलाया हुआ है, सफ़ेद बासा इसके अंदर मिलाया हुआ है, बनपसा इसके अंदर मिलाया हुआ है, देसी तुलसी इसके अंदर मिलाया हुआ है, छोटी पीपली इसके अंदर मिलाई हुई है, सौंठ इसके अंदर है, दालचीनी इसके अंदर है, लौंग इसके अंदर है, लिसोड़ा इसके अंदर है, अमलतास इसके अंदर है, मुलेठी इसके अंदर है, काली मिर्च का पाउडर इसके अंदर है। ऐसी ऐसी काफ़ी जड़ी बूटियाँ हैं जो कि थोड़ी गर्म होती है, लेकिन ठंड लगने के दौरान ये बहुत ही अच्छा काम करती है, खांसी में बहुत ही अच्छा काम करती है और प्योर आयुर्वेदिक है और बहुत ही कम दामों पर ये आपको उपलब्ध हो रही है। आपके नियर अबाउट जो भी पतंजलि स्टोर है वहाँ पर आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगी। इसकी सेवन विधि आपको बता देता हूँ। इसका ऊपर ये ढक्कन है ना, ये लगभग एक चम्मच आता है, पाँच एम एल के आसपास। बड़ा व्यक्ति दो चम्मच इसका ले सकता, अगर ज़्यादा खांसी रहती है दिन में तीन बार ले सकता है, वरना सुबह शाम इसकी डायरेक्ट इसको यूज कर सकता है। खाना खाने के एक घंटे पहले या एक घंटे बाद इसके लेने के डायरेक्ट इसको ले सकता है। इसके ऊपर पानी पीने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप सीधा इसको लेकर के एक घंटे तक कुछ भी ना खाइए, कुछ भी ना पिए, इसको अंदर अपने काम करने दीजिए। ये देखेंगे एक से दो दिन के अंदर कितनी भी पुरानी खांसी हो, चाहे काली खांसी हो, दमा हो गया हो, गले में खराश हो गई हो, खांसी आपकी किसी भी मेडिसिन से ना जा रही हो, तो divya swasari pravahi बहुत ही अच्छा काम करती है। रही दूसरी बात, हमारे घर में छोटे-छोटे बच्चे होते हैं जो दवाइयाँ लेना पसंद नहीं करते, उनके लिए ये दवाई बहुत ही किफ़ायती है। हम हमारे घर में अपने बच्चों के लिए ये दवाइयाँ रखते हैं, बच्चे बड़े शौक से लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा शहद की तरह मीठी होती है। बच्चों को हम तो हमारे हमारे घर में गुड़िया है, छोटी सी ढाई साल की गुड़िया है, वो बड़ी आसानी से ले सकती है। उसको आधा ढक्कन, आधा चम्मच वैसे दे देना, बड़े चाव से लेती है। और खांसी, ठंड, जुकाम, गले में खराश होती हो, वो बड़ी आसानी से ठीक होती है एक या दो दिन के अंदर ही। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा रिजल्ट है, किसी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है इस औषधि का। तो मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आज ही अपने घर में लाकर रख लीजिए divya swasari pravahi, जो बहुत ही अच्छा काम करती है गले की खराश में, गले के दर्द में, जुकाम में, खांसी में। अगर किसी को श्वास लेने में दिक्कत है, अस्थमा की दिक्कत है, तो भी इस प्रोडक्ट का यूज कर सकते हो। बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसमें देखा गया है। आप इसको डायरेक्ट भी ले सकते हो, आप इसको गुनगुने पानी के साथ भी ले सकते हो। दोनों में बराबर काम करने वाला है क्योंकि इसके अंदर जो कंटेंट मिलाए हुए हैं वो बहुत ही बढ़िया कंटेंट है, बहुत ही अच्छी औषधियाँ इसके अंदर मिश्रण है और पतंजलि का बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट ये माना गया है।
मैं भी मानता हूँ कि पतंजलि के काफ़ी प्रोडक्ट अच्छे नहीं हैं। शायद आप में भी कुछ को शंका होगी पतंजलि के प्रोडक्ट ऐसे नहीं है वैसे नहीं है। मैं भी मानता हूँ काफ़ी प्रोडक्ट अच्छे नहीं है, लेकिन divya swasari pravahi जो है वो बहुत ही अच्छी है। हाल ही में जो मौसम चला हुआ है सर्दी, खांसी, जुकाम और गले में दर्द के लिए, तो आप इसका यूज कीजिए और अपनी इन बीमारियों को ठीक कीजिए। अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लगा हो, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आया हो, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।